तो दोस्तों ये है dth का power supply है जिसमें short circuit problem है, ठीक है। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि short circuit होने पर power supply में कौन से कंपोनेंट ख़राब होता है जिस कारण से ऐसा प्रॉब्लम आता है, और इस प्रॉब्लम को यानी कि power supply के shortage problem को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, पूरी बातें आज के video में बताने वाला हूं। तो चलिए video स्टार्ट कर ही लेते हैं। तो दोस्तों power supply short होने से पहले आपका setup box में फट करके आवाज़ आता है तो आप समझ जाइएगा कि इसमें shortage problem हो सकता है और उस कंडीशन में आपका जो setup box ऑन नहीं होगा, बंद हो जाता है। और अगर आप power supply के वोल्टेज को चेक करेंगे यहाँ पर तो कोई भी वोल्टेज शो नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, ठीक है। क्यों नहीं करेगा उसको तो बताऊँगा। तो यहाँ पर हम एक वायर ले लेते हैं सप्लाई वायर, जिसमें मैं आपको सप्लाई देकर दिखाऊंगा कि इसमें shortage problem है या नहीं है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि short होने पर यहाँ पर जो फ्यूज़ लगा होता है power supply में ये उड़ जाता है। इस कारण से अगर आप power supply में सप्लाई देकर आउटपुट वोल्ट चेक करेंगे तो कोई भी वोल्टेज नहीं आता है। और दोस्तों ये फ्यूज़ उड़ जाता है, यही साउंड करता है जब आपका setup box में लगा रहता है, फट करके आवाज़ आता है तो ये उड़ जाता है। तो यहाँ पर मल्टीमीटर के चेक करने पर यहाँ पर कोई भी रीडिंग शो नहीं कर रहा है क्योंकि ये फ्यूज़ उड़ चुका है, फ्यूज़ जल चुका है। तो यहाँ पर हम दूसरा फ्यूज़ लगाकर आपको इसका shortage चेक करके दिखाएंगे, ठीक है। तो हमारे पास दूसरा power supply है ख़राब वाला, जिसमें कि एक फ्यूज़ लगा हुआ है। तो हम इस फ्यूज़ को यहाँ से निकालेंगे और दोस्तों इसमें हम इस फ्यूज़ को यहाँ पर लगाएंगे। तो पर उससे पहले हम इसको चेक करके देख लेते हैं। मल्टीमीटर को यहाँ पर बजर मोड में सेट करना है। तो यहाँ पर कंटिन्यूटी आ रहा है क्योंकि ये सही है। तो यहाँ पर दोस्तों फ्यूज़ को चेक करने के बाद हम इसमें लगा देंगे। और दोस्तों फ्यूज़ को यहाँ पर फ्यूज़ उड़ने पर अगर आप फ्यूज़ चेंज किए हैं तो आप गलती से भी डायरेक्ट प्लग में ना लगाएं, आप जो सीरीज बोर्ड है उसी में ही चेक करें, क्योंकि फ्यूज़ फ्यूज़ तभी उड़ता है जब उसमें shortage problem आता है। तो चलिए मैं आपको सीरीज बोर्ड में लगा कर दिखाता हूँ। आपको हल्की से लगाना है। आप देख सकते हैं जैसे ही मैं सप्लाई में डाल रहा हूँ हमारा सीरीज बोर्ड का बल्ब ग्लो कर रहा है। आप देखिएगा, आप देख सकते हैं ना, इसमें जैसे ही मैं सप्लाई में डालता हूँ सीरीज बोर्ड का बल्ब ग्लो कर रहा है क्योंकि इसमें shortage problem है। अगर आप डायरेक्ट प्लग में लगा देंगे तो इसमें और भी प्रॉब्लम आ सकता है, और अगर आप इसको स्विच बोर्ड में भी लगा कर छोड़ देंगे तो भी प्रॉब्लम आ सकता है। आपको टच करके देखना है, जैसे ही बल्ब ग्लो करता है आपको निकाल देना है। तो आपको पता चल चुका होगा कि इसमें shortage problem है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि shortage problem होने पर कौन सी कंपोनेंट ख़राब होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका रेक्टिफायर डायोड लगा हुआ है, चार डायोड इन चार हज़ार सात। तो दोस्तों ये डायोड अधिकतर यहाँ पर short हो जाता है। तो दोस्तों short होने पर आपको इसको चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पर उसके अलावा इसका आईसी भी short हो जाता है, आईसी में भी प्रॉब्लम आता है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो फॉल्ट होता है इसका रेक्टिफायर डायोड होता है, ये short हो जाता है। और अगर उसको कभी कभी ऐसा होता है कि आईसी भी short रहता है और रेक्टिफायर डायोड भी short रहता है। तो पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसका जो चार डायोड है उसको चेक करेंगे कि यह short है कि नहीं है। अगर short रहेगा तो हम इसको चेंज करके देखेंगे और उससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा तो हम आईसी को चेक करेंगे। तो यहाँ पर मल्टीमीटर को बजर मोड में सेट करना है। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर शॉर्टेज बता रहा है, आप देख सकते हैं। हम दूसरे डायोड को चेक करते हैं, यहाँ पर भी शॉर्टेज बता रहा है। हम तीसरे डायोड को चेक करेंगे तो ये भी डायोड दोस्तों short बता रहा है, आप देख पा रहे हैं कि इसमें रीडिंग शो नहीं कर रहा है। तो चौथे डायोड में देखते हैं तो यहाँ पर सत्तर रीडिंग शो कर रहा है, क्योंकि ये भी ख़राब हो चुका है, क्योंकि इसमें 500 से ऊपर वैल्यू आना चाहिए अगर सही रहता है। तो यहाँ पर पता चल चुका है कि ये चारों डायोड ख़राब हो चुका है। तो सबसे पहले हम इस चारों डायोड को निकालेंगे और दूसरे डायोड लगाकर देखेंगे कि इसका शॉर्टेज प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। अगर सॉल्व नहीं होता तो हम यहाँ पर आईसी जो लगा है उसको चेक करेंगे और ख़राब होने पर उसको भी चेंज करेंगे। तो चलिए यहाँ पर जो डायोड है उसको निकालेंगे। उससे पहले हमारे पास दूसरा ख़राब power supply है जिसमें डायोड लगा हुआ है इन चार हज़ार साठ, ठीक है। तो यहाँ पर इस सप्लाई वायर को पहले बाहर निकाल लेते हैं यहाँ से, और इसके बाद दोस्तों इसमें का जो चार डायोड जो कि ख़राब है ना उसको हम पहले से यहाँ पे बाहर निकालते हैं। तो चलिए इसको बाहर निकाल लेते हैं हम छोटे से हुक की मदद से। तो इस तरह से दोस्तों आपको बाहर निकालना है। हम इसको चेंज करके देखेंगे, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो हम आईसी को चेक करेंगे। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो हम इसका वोल्टेज भी चेक करके देखेंगे और आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर मैंने चार डायोड को निकाल लिया हूँ जो कि ख़राब हो चुका था। तो यहाँ पर निकालने के बाद आपको होल को खोल देना है इस तरह से जो बंद हो जाता है उसको, क्योंकि आपको यहाँ पर दोबारा डायोड लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने चार डायोड निकाल लिया है यहाँ पर। तो दोस्तों लगाने से पहले आपको ध्यान देना है, इसको चेक करना ज़रूरी है। अगर आप गलती से ख़राब डायोड लगाएंगे तो आपका काम और बढ़ सकता है। तो यहाँ पर हम चेक करेंगे बजर मोड में, तो यहाँ पर 500 से ऊपर वैल्यू आ रहा है, ठीक है। तो हम इसको चेक करते हैं, पलट कर चेक करेंगे यहाँ पर, तो इस साइड वैल्यू आ रहा है, ये भी ठीक है। हम तीसरे डायोड को चेक करते हैं यहाँ पर, तो इसको भी पलट कर चेक करते हैं इस साइड से, तो यहाँ पर भी वैल्यू आ रहा है। चौथे डायोड को चेक करते हैं तो ये नहीं आ रहा है, तो अगले साइड से देखेंगे तो यहाँ पर आ रहा है, क्योंकि डायोड एक ही साइड से वैल्यू शो करता है, सही रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर चारों डायोड सही है, कंफर्म हो चुका है। अब इसको हम लगाएंगे तो वा एक साइड वाइट सिरा होता है डायोड में, आप देख सकते हैं, और ठीक उसी प्रकार डायग्राम जो होता है उसमें भी एक साइड वाइट पट्टी होता है। तो आपको डायोड का वाइट पट्टी और डायग्राम का वाइट पट्टी एक ही साथ देखकर लगाना है, ठीक है। अगर आप उल्टा लगाएंगे तो ये ख़राब हो सकता है, तो आपको ध्यान देना है। डायोड का वाइट पट्टी और डायग्राम का वाइट पट्टी एक ही साइड आपको रखना है। इस तरह से आपको मोड़ देना है जितना दूरी इसका होल है उसके हिसाब से, और चारों डायोड को लगाना है। यहाँ पर हमने चारों डायोड को चेंज कर दिया है। अब यहाँ पर दोस्तों सप्लाई वायर जोड़ेंगे और वोल्टेज चेक करके देखेंगे, और या ये देखेंगे कि इसमें शॉर्टेज प्रॉब्लम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर शॉर्टेज प्रॉब्लम फिर से आता है तो हम यहाँ पर आईसी को चेक करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसमें सप्लाई वायर जोड़ते हैं और देखते हैं कि क्या अभी भी इसमें शॉर्टेज प्रॉब्लम है। तो हमने सप्लाई वायर जोड़ दिया है, सीरीज बोर्ड में लगा दिया है, स्विच ऑन करने की बाकी है। तो यहाँ पर मैं स्विच ऑन कर दिया हूँ दोस्तों, आप सप्लाई चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस बोर्ड में सप्लाई आ चुका है, है ना, power supply में सप्लाई आ चुका है। इनपुट सप्लाई को चेक कर रहा हूँ तो बल्ब जल रहा है, लेकिन ऐसे में बल्ब नहीं जल रहा है, यानी कि दोस्तों इसमें का जो शॉर्टेज प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है, क्योंकि अभी बल्ब नहीं जल रहा है, है ना, पहले जल रहा था। तो अब हम क्या करेंगे, इसका आउटपुट वोल्ट चेक करके देखेंगे। बल्ब नहीं जल रहा है यानी कि शॉर्टेज प्रॉब्लम नहीं है, तो हम इसका आउटपुट वोल्ट चेक करेंगे। ऊपर से दूसरा और नीचे से दूसरा ग्राउंड होता है, तो एक प्रॉब ग्राउंड में रखना है। उसके बाद तीन दशमलव तीन वोल्ट यहाँ पर आ रहा है, उसके बाद बारह वोल्ट में चौदह वोल्ट आ रहा है और चौबीस वोल्ट में बाईस वोल्ट आ रहा है, और यहाँ पर ग्राउंड नहीं आएगा, यहाँ पर तीन दशमलव तीन वोल्ट आ रहा है, यानी कि दोस्तों इसमें वोल्टेज प्रॉपर आ रहा है। अगर शॉर्टेज तो ठीक हो गया, उसके बावजूद अगर वोल्टेज नहीं आता तो उस कंडीशन में भी हम आईसी को चेक करते और चेक करके बाद ख़राब होता तो उसको भी चेंज करते, लेकिन यहाँ पर शॉर्टेज ठीक हो चुका है और वोल्टेज भी आ रहा है, यानी कि इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो चलिए तो मिलते हैं।